एक मिथक चलता है भारत के अंदर के समराट असोक ने तलवार रखी तो देश गुलाम हो गया यह बातें जो चलती हैं पर बड़ी हसी आती है क्योंकि इन बातों को सुनने वाले और कहने वाले कम से कम अपने दिमाग का इस्तमाल कर लेते तो उन्हें समझ में आ जाता समराट असोक ने जो धम अपनाया उसमें करुणा मैतरी भायचारा ममता पूरी तरह से कुट-कुट के भरागुए उसमें हिंसा नहीं है इसका मतलब यह हुआ कि उन्होंने जो तलवार रखी उससे पूरे देश के अंदर जितने भी लोग थे उन्हें हिंसा खतम हो गई और भाई चारा करोणा आगे खास और से कलंग युद की हिंसा देखने के बाद क्योंकि हिंसा ते कोई फायदा नहीं है उन्होंने जो तलवार रखी युद नहीं किया वो अपने लोग अपने भारत के लोग के खिलाफ में उन्होंने तलवार रखी और एक धम बताया कि आप सबको इस पर चलना है मगर जो उनकी सेनाए बाउंडरी पर थी एरान से लेके बरमा तक वहां से कोई सेना उन्होंने नहीं इटाई वो राजा बने रहे तलवार उनके पास रही ताकि दुस्मन उनकी सेना में ना खुसे और पूरी जब तक उन्होंने राज किया तब तक एक भी बहार का युद्ध नहीं हुआ कोई भी आदमी या कुछ ऐसा नहीं आया जिसने बहार से युद्ध किया हो या अगर युद्ध किया तो राजाने तलवार ना उठाई हो तो इसलिए ये कहना गलत है कि समराठ असोग ने बनी तलवार रखी इसलिए वो गलाम बने उनके जो पुत्र थे और उनके जो बाद में पुत्र आये जो ब्रहंदत थे वहां तक राज पूरिते से चला बहार से कोई आक्रमन नहीं आया कहीं कोई सत्रू बहार से नहीं आया कहीं कोई बहारी युद्ध होने की समाचार पूरे थियास में नहीं है फिर भी जो बरंदत था यानि जो समराट असोक के जो पोत्र थे उनका राज्य गया उनके राज्य को उन्हें मारा गया तो इसमें ये जान लेना चाहिए कि उन्हें मानने वाले बाहर के लोग नहीं है उन्हें मानने वाले देश के अंदर ही लोग हैं जो गद्दा लोग थे क्योंकि समराटर सुक का सासन दुनिया में सबसे बहतीन सासन में आता है उनके बाद जो उनके पुत्र या जो उनके पोत्र हैं उन्होंने भी जो सासन किया उसमें कहीं भी जनता को कोई परिशानी नहीं आती आडंबर पूरी तरह से गायब था चोरी चकारी खतम थी लोग वेबचार बंद कर चुके थे सराब कोई पीता नहीं था जो जूट बोलना था वो बंद हो चुका पांच ओ सीलो पे पूरी तरह से देश चल रहा था और देश में लगबग 26% बताते हैं कि पूरी दुनिया का GDP भारत में था और भारत में भारत से बंके manufacturing होके यहां से सामान जाता था मसाले जाते थे, कपड़े जाते थे और चीज़ें जाते थी और दुनिया से सोना आता था हमारे देश में इसनी इसको सोने की चड़िया कहते थे सबसे ज़्यादा व्यापार उसी समय था यह सोचने वाली बात है कि इतने अच्छे सासक को इतनी अच्छी व्यवस्था को कौन से लोग थे जिन्होंने खतम किया क्यों खतम किया और कमाल की बात यह है कि असोक के बाद में जो ब्रद भारत था उसके बाद में उनसे भारत नहीं समला जिन्होंने ब्रंदर्थ को मारा और ब्रंदर्थ को मानने के बाद राज्य इस्थापित किया उनोंने राज को छोटा करते चले गए इरान चला गया, अफगानिस्तान चला गया, पाकिस्तान चला गया, बंगला देश चला गया, नेपाल चला गया, वर्मा चला गया, स्री लंका चला गया इस सारे देश हटे हटे पूरे तरह से गायव हो गए और देश में लगाता छोटे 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 गुट से बनने लगे जो आज तक भी जारी है यानि ब्रद भारत का छोटा भारत बनाने में जो असोक जो ब्रंदत के बाद के लोग है उनका पूरी तरह से योगदान या उनका पूरी तरह से हाथ रहा है वो नाकाबिल और नालायक लोग रहे जिन्होंने ब्रहंदत की हत्या की पता नहीं किस उसूल से की किस कारण से की मगर वो कामयाब नहीं पाए वो देश नहीं चला पाए उनको देश चलाना नहीं आया इसलिए ये मितक पूरी तरह से जूट है ये दुश्ब्रचार है कि समराट असोग ने तलवार रखी इसलिए देश गुलाम हुआ क्योंकि देश में भीतर घात हुआ कुछ लोग समराट असोग की नीतियों से खुश नहीं थे, वो समानता की नीतियों से खुश नहीं थे, उनको यहाँ आडमर फिलाना था, उनको यहाँ करप्शन करना था समराट असोक के समय में देश भक्त लोग बहुत ज़्यादा थे, करप्शन बिल्कुल जीरो था, इसलिए उन्होंने दिद्दुश परचार किया, ताकि समराट असोक का सासन दुबारा से ना आ जाए, या लोग इस बात को ना जान जाएं, कि समराट असोक एक ऐसा महान राजा था, जिसके समय में देश सबसे ज़्यादा समरद और सक्तिसाली रहा है, धन्यवाद जन्होंने कुलामिपन ऊहा है, झेल समरीause